नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका quantum cyber star में, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां हम इतिहास, विज्ञान और तकनीक की उन कहानियों को सामने लाते हैं जिन्हें दुनिया ने या तो भुला दिया या जानबूझकर छुपा दिया। आज हम आपको पाँच ऐसे भारतीय वैज्ञानिकों की कहानी सुनाने जा रहे हैं जिन्होंने अपने ज्ञान, समर्पण और जुनून से पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया। इनमें से कुछ को नोबेल मिलना चाहिए था, कुछ को भारत रत्न, लेकिन अफसोस इनके नाम शायद ही किसी स्कूली किताब में मिले। तो चलिए आज एक एक कर जानते हैं उन गुमनाम नायकों की कहानी जिन्होंने विज्ञान को भारतीय आत्मा दी, लेकिन खुद गुमनामी के अंधेरे में खो गए। एक रुपया सहयोग की विनम्र अपील दोस्तों, आप मेरी इस मुहिम में एक छोटी सी मदद कर सकते हैं, सिर्फ एक रुपये की सहायता से। यूपीआई आईडी डिस्क्रिप्शन में दी गई है या आप स्क्रीन पर दिख रहे क्यूआर कोड को स्कैन करके भी सहायता कर सकते हैं। आपका ये छोटा सहयोग मेरे जैसे क्रिएटर को बहुत बड़ा हौसला देता है, ताकि मैं ऐसी और कहानियाँ आप तक ला सकूँ। नंबर एक, डॉ येल्लाप्रगाडा सुब्बाराव, अठारह सौ पंचानवे उन्नीस सौ अड़तालीस। He lived, he died, but he saved millions. Doctor Subbarao का जन्म आंध्र प्रदेश के भीमवरम में हुआ था। वे भारतीय पारंपरिक चिकित्सा से शुरू होकर अमेरिका की आधुनिक बायोकेमिस्ट्री तक पहुँचे। उन्होंने ही एंटीबायोटिक टेट्रासाइक्लिन और फोलिक एसिड जैसे जीवन रक्षक तत्वों की खोज की। आज भी कैंसर और बैक्टीरियल संक्रमण में उनकी खोजी गई दवाएँ लाखों लोगों की जान बचा रही है। मगर अफसोस, अमेरिका में काम करने के बावजूद उनके नाम के साथ नोबेल प्राइज कभी नहीं जुड़ा। उनका योगदान इतना बड़ा था कि एक वैज्ञानिक ने कहा था, अगर Subbarao अमेरिका में पैदा होते तो उनकी प्रतिमा व्हाइट हाउस के सामने होती। नंबर दो, जनकी अम्मल, अठारह सौ सत्तानवे उन्नीस सौ चौरासी। भारत की पहली महिला वैज्ञानिक जिन्होंने इंटरनेशनल बॉटनी की दुनिया में अपना नाम दर्ज कराया। जनकी अम्मल ने भारतीय गन्ने की किस्मों में मिठास बढ़ाने के लिए क्रांतिकारी जेनेटिक रिसर्च की। उनकी खोजों ने न केवल भारत की कृषि को बेहतर किया, बल्कि उनका योगदान ब्रिटेन के रॉयल हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट में भी सराहा गया। आज जिस मीठे गन्ने से हम चीनी बनाते हैं, उसमें कहीं ना कहीं जनकी अम्मल की प्रयोगशाला की छाप मौजूद है। लेकिन क्या हम में से कोई उनका नाम जानता है? शायद नहीं। नंबर तीन, राजा रामन्ना, 1925 2004। क्या आप जानते हैं कि भारत का पहला न्यूक्लियर टेस्ट स्माइलिंग बुद्धा किसने सफल बनाया था? राजा रामन्ना। विज्ञान और सुरक्षा की इस जादुई कड़ी को उन्होंने बेहद खामोशी से पर्दे के पीछे रहते हुए जोड़ा।
1974 में जब पोखरण में भारत का पहला न्यूक्लियर परीक्षण हुआ, तब रामन्ना जी ही उस मिशन के मुखिया थे। उनका काम पूरी तरह से गोपनीय था, लेकिन उस दिन उन्होंने भारत को न्यूक्लियर पावर बना दिया। वो कहते थे, मैं साइंस के लिए जीता हूं, न कि शोहरत के लिए। नंबर चार, संदीप जोशी, 2000 के दशक। टीवी और सैटेलाइट रिसेप्शन की दुनिया में भारत के युवा वैज्ञानिक संदीप जोशी का योगदान गहरा रहा। उन्होंने सैटेलाइट सिग्नल रिसीविंग टेक्नोलॉजी में ऐसा इनोवेशन किया जिससे ट्यूनिंग प्रोसेस तेज, सटीक और स्मार्ट बन गया। आज के smart TV, DTH signal formatting, ये सब उनकी रिसर्च का नतीजा है। उन्होंने एक प्राइवेट कंपनी में काम करते हुए पेटेंट फाइल किए, लेकिन किसी ने उनका नाम खोजने की जरूरत नहीं समझी। उनकी टेक्नोलॉजी का एक्सपोर्ट यूरोप में हो रहा है, लेकिन भारत में उनका नाम कोई नहीं जानता। नंबर पांच, डॉ आर गणेशन, डीआरडीओ साइंटिस्ट। देश की रक्षा में लगे हजारों वैज्ञानिकों में से एक थे डॉ गणेशन, जो मिसाइल सिस्टम्स और रेडार सिग्नल प्रोसेसिंग के विशेषज्ञ थे। उनका सबसे बड़ा योगदान था इंडियन एयर डिफेंस सिस्टम को डिजिटल बनाना। उनके द्वारा तैयार की गई तकनीकें आज भी ब्रह्मोस और आकाश जैसे सिस्टम में इस्तेमाल हो रही है। लेकिन चूंकि उनका काम गोपनीय था, इसलिए न उन्हें कोई पद्मश्री मिला, न मीडिया में कोई इंटरव्यू। लेकिन ये वही लोग हैं जिनकी वजह से हम चैन की नींद सोते हैं। अंतिम विचार प्लस सहयोग की दोबारा अपील। दोस्तों, ये थे वो पांच भारतीय वैज्ञानिक जिनकी मेहनत और प्रतिभा ने दुनिया को नई दिशा दी, लेकिन बदले में उन्हें मिला केवल मौन और उपेक्षा। हमारे चैनल quantum cyber star का मकसद है ऐसी ही कहानियां आपके सामने लाना जिन्हें समय की धूल में दबा दिया गया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो कृपया लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें। और हां, अगर आप एक रुपए की मदद करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में दी गई यूपीआई आईडी या स्क्रीन पर दिख रहे क्यूआर कोड से सहायता करें। धन्यवाद। जय हिंद।